तो ये रहा गाइस दुनिया का सबसे छोटा washing machine. आप लोग इसका बॉक्स को साइज देख के अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना छोटा है, और इसके अंदर जो मटेरियल है वो भी गाइस बहुत छोटा है, वो भी आपके हाथ में आ जाता है। तो बॉक्स के ऊपर आप लोग को इधर पूरा इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि आप लोग इसको कैसे यूज़ कर सकते हो, किस तरीके से आप लोग को इसको फिट करना है एक बाल्टी के अंदर, उसके बाद कैसे आप लोग को सेट करना है। तो चलिए गाइस इसको खोलते हैं, उसके बाद देखते हैं ये कैसा काम करता है। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हैं हेलो लिखा हुआ है। उसके बाद हमारा जो मेन चीज़ है जो washing machine है, तो इसको गाइस अंदर अंदर से बाहर निकालते हैं, क्योंकि इसका गाइस बॉक्स के अंदर और कोई भी चीज़ नहीं है, मतलब कोई भी वारंटी वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इसका गाइस इसके अंदर एक मोटर है, तो आप देख सकते हो इसको इस तरह से एक बार घुमा के देखते हैं, हाँ सही है गाइस। और इसके अंदर एक अच्छा क्वालिटी का केबल भी मिल जाता है। ये जो पूरा प्रोडक्ट है वाटर प्रूफ है, क्योंकि ये जो चीज़ है वाटर के अंदर जाएगा, तो इसलिए पूरा वाटर प्रूफ है। तो बिल्ड क्वालिटी वाइज ये ठीक ठाक है, बहुत ही लाइट वेट है। इसके अंदर गाइस आप लोग इस तरीके का पूरा जो कपड़ा है, जो जो भी चीज़ है आप लोग इसमें वॉश कर सकते हो, लेकिन उसका भी गाइस एक अमाउंट है, आप लोग एक के जी तक आप लोग इसके अंदर लगा सकते हो। तो इसका आवाज़ सुनते हैं गाइस। ओ गाइस, तो पहले ये वाइब्रेट करता है, उसके बाद इसका जो रोटर है वो रोटेट करता है। तो हमने इधर ले लिया एक बाल्टी जो कि फ्री का है। तो इसके अंदर गाइस हम जो मेन मशीन है उसको हम इधर लगाने वाले हैं। तो गाइस चलते हैं, चलिए लगाते हैं। तो ये वाला जो चीज़ है ये चिपक जाता है बेसिकली। तो इसको यहाँ पे पहले गाइस नीचे लगा के देखते हैं कैसा काम करता है, उसके बाद गाइस हम लगा देंगे साइड पे। अब एक बार नीचे लगा के देख लेते हैं कैसा चल रहा है या फिर नहीं चल रहा है। तो हमारा जो washing machine है वो कंप्लीट हो चुका है अभी। तो इसको एक बार चला के देख लेते हैं चल रहा है या फिर नहीं, उसके बाद ही हम पानी डालने वाले हैं। तो ये गाइस चलना शुरू हो चुका है। अब गाइस इसमें थोड़ा बहुत थोड़ा थोड़ा करके हम लोग पानी भरेंगे, उसके बाद इसके अंदर गाइस सब सब कुछ कपड़ा वगैरह सब कुछ देंगे। तो अभी देखते हैं गाइस, तो पानी हमारा कंप्लीट हो चुका है डालना। तो पानी गाइस हमने कुछ ज़्यादा भर दिया इधर, तो थोड़ा बहुत कम कर लेते हैं। तो कम करने के बाद एक बार फिर से हम टेस्ट करने वाले हैं। तो पानी भर दिया, अब गाइस टेस्ट करके देखते हैं चल रहा है या नहीं। अब हमने स्विच दे दिया गाइस, अब देख सकते हो। तो पहली बार तो ये वाइब्रेट होता है, उसके बाद ये चल जाता है गाइस ठीक तरीके से। और अब गाइस थोड़ा बहुत डिटर्जेंट भी इसके अंदर देना है, तो डिटर्जेंट दे देते हैं, उसके बाद देखते हैं कैसे मिक्सड होता है। तो देख सकते हो गाइस ये मिक्स्ड कर रहा है ठीक ठाक से। तो मुझे लगता है इसका जो स्पीड है वो थोड़ा और ज़्यादा होता तो अच्छा होता, लेकिन ऑटोमेटिक है तो चलिए देखते हैं बाद में इसका स्पीड इंक्रीज़ होता है या फिर नहीं। तो अभी हमारा जितने देर तक ये मिक्स्ड होता रहेगा तब तक हम थोड़ा बहुत कपड़े वगैरह जुगाड़ कर लेते हैं। तो ये रहा गाइस हमारा रूमाल, तो इसको गाइस थोड़ा बहुत धूल मिट्टी लगा के आते हैं। तो कपड़ा गाइस पहले थोड़ा सा साफ़ सुथरा था, तो हमने सोचा क्यों ना इसको थोड़ा बहुत और मैला कर दिया जाए। तो हमने बाइक को पोंछना शुरू कर दिया और बाइक भी हमारा साफ़ हो रहा है, उस तरफ वीडियो भी बन रहा है। तो थोड़ा बहुत साफ़ कर साफ़ करते हैं बाइक को, उसके बाद कपड़ा भी मैला हो जाएगा, उसके बाद वहाँ पर गाइस डालेंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा बहुत धूल मिट्टी लग चुका है। तो आप गाइस इसको इधर डालते हैं और देखते हैं कैसा ये साफ़ कर पाता है या फिर नहीं। तो अभी तक तो मुझे नहीं लगता ये काम करेगा ठीक से, लेकिन चलिए देखते हैं कैसे काम करता है।
तो अभी तो ये गाइस ठीक तरीके से घुमा भी नहीं पा रहा क्योंकि हमने इसको अलग डायरेक्शन में लगा दिया है, पहले नीचे लगाया है। तो देखते हैं नीचे काम करता है या फिर नहीं करता, नहीं तो हम जैसे इंस्ट्रक्शन है उसी तरह से हम लोग इसको लगाएंगे। तो गाइस पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ देते हैं, उसके बाद देखते हैं कपड़ा साफ होता है या फिर नहीं होता। तो पाँच मिनट गाइस हमारा हो चुका है। अब गाइस देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो कपड़ा है तो इसको उठा के देखते हैं क्या साफ़ होता है या फिर नहीं। तो साफ़ तो गाइस अभी भी नहीं हुआ और मुझे नहीं लगता कि साफ़ होगा। तो अभी गाइस हमने इसका जो बॉक्स के अंदर जो इंस्ट्रक्शन था उस तरीके से इसके ऊपर हमने इसको लगा दिया है। तो ये जो चीज़ है गाइस ये एक बार एंटी क्लॉकवाइज एक बार क्लॉकवाइज घूम रहा है और बीच बीच में ये वाइब्रेट भी हो रहा है और एक अलग सा साउंड भी आ रहा है। तो मुझे नहीं लगता इन सबसे कोई भी कपड़ा या फिर कुछ भी साफ़ हो सकता है। आपको क्या लगता है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो कपड़ा है वैसा के वैसा ही है। तो फालतू में हमारा इलेक्ट्रिसिटी भी वेस्ट हो रहा है। उसके साथ अगर मैं इसको दो बार कपड़ा को नीचे मार देता तो अब तक ये साफ़ हो जाता है। ये वाला वीडियो गाइस स्पॉन्सर वीडियो नहीं है तो कुछ भी चीज़ मैं बड़ा चढ़ा के नहीं बोलूँगा। आप लोग देखा आपने जो कपड़ा मैंने दिया था तो अभी तक वो मैला है, मतलब इसका काम कुछ भी नहीं है, सिर्फ पैसा वेस्ट है। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप देख सकते हो इसका प्राइस कितना लगा था मुझे। तो आप लोग भी कभी भी ऑनलाइन से कुछ भी परचेस कर रहे हो तो उसका थोड़ा बहुत एक बार रिसर्च कर लेना, उसके बाद ही आप लोग ख़रीदना, ठीक है। तो इस वाले वीडियो में सिर्फ इतना ही था गाइस। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को SUBSCRIBE करना। मिलता हूँ अगले और एक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।